प्रदेश में कोरोना वाइरस का असर कम होने का नाम नहीं ले रहा है लेकिन आम जनता की जरुरत को देखते हुए सरकार की ओर से लोकडाउन में राहत दी गई है जिसमें सरकार ने रेस्टोरेंट मिठाई की दुकाने खोलने की अनुमती दी है ग्रिय विवा के आदेशों के अनुसार ग्राहक यहां से खरिदारी कर सकेंगे या फिर होम डिलेवरी करवा सकेंगे जिसको लेकर चिकिसा मंत्री डॉक्टर रगू शर्मा ने कहा कि लोकडाउन में लोगों को कई तरह की समश्याएं आ रही थी ऐसे में आम जनता की सहुलियत को देखते हुए राहत दी गई है लेकिन जहां कोरोना पोजिटिव मरीज आ रहे हैं या कर्फ्यूग रश्ट ख्षेतर है वहां के लोगों को कोई राहत नहीं दी गई है अच्छी उन्हें निकाले हैं उसमें रेस्टोरेंट और भोजना ले जितने भी है वहां लोग टेक अवे की फैसिलिटी शुरू करने की बाद की है वहां जाके खाना ला सकते हैं और वो आपके घर पर खाना बेज सकते हैं इसी तरह मिठाई की दुकान पर भी यही टेक अवे और होम डेलिटी की सुद्धा शुरू की गई है इसके अलावा ग्रामेंग शेतरों में जो सड़कों पर ढबे होते हैं क्योंकि कई लोगों को तो उन धाबों को शुरू करने की पर भी देए हाडवेर की दुकान में जो प्लंबर की दुकान है कारपेंटर की दुकान है प्रैंट वाले की दुकान है जो रोजमरा लोगों के काम आते हैं चीज निर्मान सामगरी जाम मिलती है उनको अनुमत किया गया है एसी कूलर टी दी और electronics और विद्यूत समंधी जो भी पंकिया विजली टूबलाइट सारी चीज़ है ये जो दुखाने